प्रिय मित्रों, आज हम किडनी डिजीज से संबंधित कुछ बातों के ऊपर यहाँ पर चर्चा करते हैं। भारत में किडनी से संबंधित जो बीमारियाँ हैं वो बढ़ती जा रही हैं और इसके दो सबसे प्रमुख जो कारण हैं वो डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर हैं। किडनी से संबंधित रोगों की बात करते हैं तो वैसे तो किडनी में होने वाले रोगों की संख्या बहुत अधिक है, जिसमें डिफरेंट टाइप के स्टोन्स और उसमें अन्य और भी बीमारियाँ हैं। तो आज हम मुख्य रूप से जो चर्चा करेंगे वो क्रोनिक किडनी डिजीज़ के ऊपर चर्चा करेंगे, जिसमें कि जो किडनी का बेसिकली फिल्ट्रेशन सिस्टम है वो ख़राब हो जाता है। किडनी को अगर हम ओवरऑल देखें तो वो दो भागों में डिवाइड होती है। एक उसका बाहर का भाग, जो बाहरी लेयर जिसको कि हम बेसिकली कॉर्टेक्स कहते हैं, और अंदर का भाग जिसमें कि जो ट्यूबुल्स होती हैं, कलेक्टिंग डक्ट होते हैं, यूरिन को कलेक्ट करके बाहर की तरफ निकालती है, उसको मेडुला कहते हैं। किडनी में बीमारी होने की वजह से, जिसको कि हम chronic renal failure कहते हैं, बेसिकली किडनी का काम करना कम कर देना जिसको कहते हैं, उसमें उसके होने से रोगी में क्या-क्या समस्याएं उत्पन्न होती हैं, आइए सबसे पहले उसके ऊपर चर्चा करते हैं। देखिए है क्या कि किडनी शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है और ये केवल यूरिन, मतलब ये केवल ब्लड को साफ करके या ब्लड प्यूरिफाई करके केवल यूरिन का निर्माण ही नहीं करता है, बल्कि इसके अंदर से कुछ और मेटाबॉलिकली एक्टिव सिक्रीशंस भी होते हैं, हार्मोन सिक्रीट होते हैं, जो कि शरीर में और भी अनेक प्रकार के काम करते हैं। और यदि किडनी में किसी प्रकार की समस्या उत्पन्न हो भी जाती है तो वो उनका स्राव पे भी प्रभाव पड़ता है और उसके फलस्वरूप भी कई प्रकार की बीमारियां होती हैं। नॉर्मली जो किडनी में बेसिकली जो फंक्शन होता है, इसमें बाहर से ब्लड की सप्लाई आती है और वो ब्लड की सप्लाई एक पूरा इसमें ग्लोमेरुलर एपरेटस होता है, जहाँ से उसको छान करके और उसमें से जो हानिकारक जो तत्व होते हैं उनको बाहर निकाल दिया जाता है और उसको फिल्टर करके बेसिकली वापस वेन के द्वारा नॉर्मल सर्कुलेशन में भेज दिया जाता है। तो इस प्रकार से किडनी शरीर का ऑस्मोटिक रेगुलेशन या ऑस्मो रेगुलेशन का काम करती है, जिससे कि शरीर में जो हानिकारक तत्व हैं, यूरिया, क्रिएटिनिन आदि, ये सब नहीं बढ़ते हैं और ये नॉर्मली बने रहते हैं किडनी यदि स्वस्थ है।
और किडनी में यदि प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाती हैं, जिसको कि रीनल पैरेन्काइमल डिजीज़ कहते हैं, जो इसकी पैरेन्काइमा होती है जिसमें किसी कारण से समस्या उत्पन्न होती रहती है, तो सबसे पहली अवस्था में तो इसमें सूजन उत्पन्न होती है और बाद में जो इसकी सेल्स हैं, नॉर्मल यदि हम सामान्य शब्दों में से समझें तो वो बेसिकली फाइब्रोज्ड होने लग जाती हैं, कठिन होने लग जाती हैं और किडनी जो है वो सिकुड़ना प्रारंभ हो जाती है। सबसे पहले सूजन के बाद किडनी सिकुड़ना प्रारंभ हो जाती है। तो इसमें सबसे पहले जो बॉडी में जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होती है वो तो बाधित होती ही है और साथ ही साथ जो किडनी से एक जो तत्व सिक्रेट होता है जिसको कि हम इरिथ्रोपोइटिन कहते हैं। इरिथ्रोपोइटिन, इरिथ्रो मतलब होता है रेड ब्लड सेल्स, यानी कि आरबीसी जो होती हैं, जो हमारे जो हीमोग्लोबिन से संबंधित जो होती हैं, उसको निर्माण में ये सहायक होता है। ये किडनी से सिक्रेट होता है। ये किडनी से सिक्रेट होने के बाद बोन मैरो को स्टिमुलेट करके रेड ब्लड सेल्स का निर्माण करता है। तो यदि इसका सिक्रीशन कम हो जाए तो निश्चित रूप से उस रोगी को ब्लड की कमी हो जाती है। तो किडनी में की डिजीज़ में ब्लड का कम हो जाना, एनीमिया हो जाना बहुत कॉमन होता है और ये इसी कारण से होता है क्योंकि यहाँ पे जो इरिथ्रोपोइटिन है वो एक जो रक्त निर्माण में जो सहायता उत्पन्न करता है। तो ये एक फैक्टर है। दूसरा क्या होता है कि किडनी से प्रॉपर ब्लड का फिल्ट्रेशन न होने के कारण से यूरिया और क्रिएटिनिन ब्लड में बढ़ जाते हैं और उनके बढ़ने से जो रोगी को नोजिया होता है, सुबह के टाइम जी मिचलाता है, उसका पाचन क्रिया भी खराब हो जाती है, तो एक तरीके से वहाँ पे न्यूट्रिशनल एनीमिया भी स्थापित हो जाता है। इसके अलावा किडनी से एक रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम भी वहाँ पे होता है। रेनिन हार्मोन जो होता है जो बेसिकली ब्लड वेसल को पे इफेक्ट करता है और इस प्रकार से जो है किडनी की बीमारियों में ब्लड प्रेशर का बढ़ना एक सामान्य बात होती है। यहाँ पे ये देखा जाए तो इस chronic renal failure की वजह से ब्लड प्रेशर का बढ़ना और ब्लड प्रेशर की वजह से किडनी का खराब होना दोनों एक दूसरे की को जो है बढ़ाते हैं बेसिकली। तीसरा जो है वो बोन फॉर्मेशन से संबंधित तत्व होते हैं। यदि किडनी में किसी प्रकार की बीमारी हो गई है या chronic renal failure हो गया है तो आ, सबसे पहले क्या होगा कि वो बोन के जो विटामिन डी की कमी होने की वजह से और उसका कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन कम होने की वजह से जो अस्थियाँ हैं, जो बोन हैं, वो कमज़ोर हो जाती हैं। तो इस प्रकार से किडनी डिजीज़ में ये सारी चीज़ें अफेक्टेड होती हैं। इसका जो शुरुआत होता है, <clears throat> समस्या सबसे बड़ी क्या आती है कि जब किसी को किडनी डिजीज़ का पता लगता है उस समय बेसिकली वो काफ़ी हद तक डैमेज हो चुकी होती है। ये एक समस्या है क्योंकि रोगी ने अपना ब्लड टेस्ट कराया, वहाँ पे उसको यूरिया और क्रिएटिनिन बढ़े हुए मिले, तो उस कंडीशन में काफ़ी हद तक डैमेज हो चुकी होती है। तो हम ये कैसे पता लगाएं अर्ली स्टेज में कि इसको हमको किडनी डिजीज़ या किसी रोगी को किडनी डिजीज़ होना प्रारंभ हो चुकी है।
तो उसका एक जो तरीका है वो ये है कि हम यूरिन में आने वाली एल्बुमिन जो है, बेसिकली जब देखा जाए तो हमारे यहाँ पे जो किडनी है वो एल्बुमिन यानी कि जो प्रोटीन है उसको बेसिकली बाहर यूरिन में सिक्रेट या बाहर निकलने से रोकती है, क्योंकि वहाँ पे जो पोर्स होते हैं बेसिकली वो इतने माइन्यूट होते हैं कि वो एल्बुमिन को बाहर नहीं आने देते। लेकिन जब किडनी में किसी प्रकार की बीमारी हो जाती है तो वो जो एल्बुमिन है वो बाहर निकलना शुरू हो जाती है, लेकिन वो वैसे विजिबल नहीं होती। यदि हम यूरिन का कोई रूटीन एग्जामिनेशन कराते हैं तो उसमें एल्बुमिन बहुत बाद में महसूस होता है, वाइट वाइट जो एक बनता है बेसिकली, जिसको हम कहते हैं माइक्रो एल्बुमिनूरिया, यानी कि यूरिन में एल्बुमिन की बहुत सूक्ष्म मात्रा का आना। तो ये हम डिटेक्ट कर सकते हैं, इससे हम उसकी पहली अवस्था का पता लगा सकते हैं। तो इसको क्या करना है कि 24 घंटे में जितना यूरिन सिक्रीट होता है उसको इकट्ठा कर लिया जाता है और 24 घंटे में एल्बुमिन की जितनी मात्रा उस यूरिन में डिटेक्ट होती है उससे ये पता लग जाता है कि बहुत ही माइक्रो जो उसके साइज़ है एल्बुमिन का वो यूरिन में आना शुरू हो गया है, यानी कि किडनी में प्रॉब्लम आनी शुरू हो गई। तो ये पता लगाने से हमको अलर्ट होना चाहिए और हमको वो सारी सावधानी बरतनी चाहिए जिससे कि किडनी डिजीज़ आगे एडवांस ना करे। जैसा कि आप जानते हैं कि किडनी डिजीज़ का जो सबसे पहला और सबसे मुख्य कारण है वो कारण जो है डायबिटीज़ का होना है, और डायबिटीज़ कंट्रोल इसका एक बहुत इम्पोर्टेंट उपाय है। डायबिटीज़ को कंट्रोल किया जाना चाहिए। यदि किसी रोगी को हाइपरटेंशन है किसी और कारण से, हाइपरटेंशन की चर्चा कभी बाद में करेंगे, यदि हाइपरटेंशन की वजह से किडनी डिजीज़ हो रही है तो उस ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल किया जाना चाहिए। एक बात जो महत्वपूर्ण है वो यहाँ पे ध्यान देने वाली है कि किडनी में बीमारी होने की वजह से या किडनी डिजीज़ या chronic renal failure में खाने का क्या-क्या रखा जाए। देखिए, यहाँ पे हाई प्रोटीन डाइट अवॉइड की जाती है, साल्ट का रेस्ट्रिक्शन होता है बेसिकली, और पानी का भी रेस्ट्रिक्शन होता है, क्योंकि हमको ध्यान ये रखना होता है कि हम वो चीज़ें लें जिससे कि हमारी किडनी पे कम से कम लोड पड़े और ब्लड में कम से कम जो है जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स हैं वो कम से कम रहें। तो इस प्रकार से हम वो चीज़ें खाएं जो कि हमारी किडनी पे एक्स्ट्रा प्रेशर बिल्ड अप ना करें। तो इसलिए अधिक मात्रा में प्रोटीन नहीं लेना है, कम मात्रा में लेना है, खीरे आदि का सेवन खूब करना है, पानी भी उतना ही पीना है जितना आवश्यक हो, क्योंकि जितना ज़्यादा पानी हम पिएंगे हमारी किडनी को उतना ही काम करना पड़ेगा, उस पर उतना ही प्रेशर बिल्टअप होगा। तो इसलिए पानी की भी लिमिटेड मात्रा ही लेनी होती है। जो आ, मौसमी आदि जो केला है जिसमें कि पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा होती है, उनको भी किडनी डिजीज़ में अवॉइड किया जाता है। तो बेसिकली जो खीरे या इस प्रकार के जो हैं जो मूत्रल होते हैं, इनका भरपूर मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। सामान्य जो घर की बनी हुई सब्जियां खाना होता है उसको ले सकते हैं। दूध में कोशिश करें कि मलाई से युक्त कम मात्रा में दूध लिया जाए, क्योंकि हमको बेसिकली न्यूट्रिशन को भी मेंटेन रखना है। और साथ ही साथ यदि किसी रोगी को एनीमिया हो रहा है, ब्लड की मात्रा कम हो रही है, तो उसको इरिथ्रोपोइटिन बाहर से दिया जाता है। साथ ही साथ <clears throat> किडनी को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ जो मेडिसिन्स होती हैं वो चिकित्सक की सलाह के अनुसार ली जानी चाहिए। इसमें आयुर्वेदिक मेडिसिन भी बहुत अच्छा सपोर्ट करती हैं। उसमें कई सारे जो हर्ब्स हैं, पुनर्नवा आदि, उनका एक कॉम्बिनेशन जो आयुर्वेदिक फिजिशियन होगा वो आपको प्रेस्क्राइब करेगा और उसको लेना चाहिए। एक हेल्दी लाइफ स्टाइल अडॉप्ट करना चाहिए, ब्लड शुगर को कंट्रोल करना है और हाइपरटेंशन को कंट्रोल करना है, हेल्दी लाइफ स्टाइल को मेंटेन करना है। और क्रिएटिनिन यदि का हमारा जो टारगेट है, वैसे तो वो नॉर्मल रहना चाहिए, जैसे one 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 point one या वन पॉइंट टू तक रहना चाहिए और यूरिया थर्टी की रेंज तक रहना चाहिए। लेकिन फिर भी यदि किसी को सी के डी या सी आर एफ है तो उसमें टारगेट ये होना चाहिए कि वो किसी भी कीमत में दो से ऊपर ना बढ़े। बेटर ये है कि वन पॉइंट फाइव से नीचे रहना चाहिए और सामान्य रहे, जैसे वन पॉइंट टू तक रहे तो बहुत ही अच्छी बात है। और आगे के जो प्रोग्नोसिस हैं उसमें हमको बेसिकली इन्हीं चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। यूरिया और क्रिएटिनिन या किडनी फंक्शन टेस्ट को करना होता है। उस किडनी फंक्शन टेस्ट में जो यूरिया है, क्रिएटिनिन है, साथ ही साथ यूरिक एसिड है और जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं उनको भी मेज़र किया जाता है। तो आशा है कि ये एक छोटा सा टॉपिक जो है किडनी डिजीज़ के ऊपर आपके लिए लाभदायक होगा। धन्यवाद।